हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में SOP और POS के मैं कुछ ऐसे एग्जांपल्स लेकर आई हूँ जिन्हें सॉल्व करेंगे और उन्हें सॉल्व करने के बाद SOP और POS का कंफ्यूजन बिल्कुल ही क्लियर हो जाएगा आपके दिमाग से। और आप कोई भी क्वेश्चन अगर SOP या POS से कन्वर्जन का आता है या कुछ भी ऐसा रिलेटेड आता है तो आप इसे ईजिली सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, कह रहा है कि convert SOP to POS expression. अगर मैं यहाँ पे देखूँ y equal to मेरा जो टर्म लिखी हुई है A bar B bar C bar plus A bar B C bar plus A bar B C plus A B bar C, मतलब मैंने जो टर्म लिखी हुई है ये मुझे क्लियरली पता चल रहा है कि ये SOP है। ठीक है, और अब मुझे इसे POS में कन्वर्ट करना है। POS हमें पता है कैसा होता है कि ये sum of product है लिखा हुआ, POS में हमारा product of sum होगा, यानी कि हमारा A plus B plus C के फॉर्म में होगा। ठीक है, तो चेंज करते हैं। कैसे करना है, बहुत इजी सा मेथड बताऊंगी कैसे करना है। सबसे पहले इसी SOP को अगर मैं इसे बाइनरी में कन्वर्ट करूं, अगर मैं कहूं कि ए बार को अगर मैं बाइनरी में बोलूँ तो क्या लिखेंगे हम, ए बार को ज़ीरो से रिप्रेजेंट करेंगे, सेम बी बार को भी ज़ीरो से रिप्रेजेंट करेंगे और सी बार को भी ज़ीरो से। इसी तरह अगर मैं अगले वाले टर्म में देखूं तो ए बार को हम ज़ीरो से रिप्रेजेंट करेंगे, बी को हम वन से रिप्रेजेंट करेंगे और सी बार को हम ज़ीरो से। SOP में हमें पता है कि SOP में हम बार वाली टर्म को ज़ीरो से रिप्रेजेंट करते हैं और बिना बार वाली टर्म को वन से रिप्रेजेंट करते हैं, लेकिन POS में जैसे इसका उल्टा होता है, जो बार वाली टर्म है उसे हम वन से रिप्रेजेंट करते हैं POS में। ठीक है, हाँ, अगर आपने मेरी लास्ट वाली वीडियो नहीं देखी है SOP और POS की तो उसको एक बार देख सकते हैं, उसमें मैंने बहुत क्लियरली एक्सप्लेन किया हुआ है SOP और POS, उसको एक बार पहले देख लें ताकि आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अभी इसे ए बार बी सी को कैसे लिखेंगे, इसे ज़ीरो लिखेंगे, वन वन लिखेंगे, सेम प्लस ए को वन लिखेंगे, बी बार को ज़ीरो, सी को one, plus A B C के लिए वन वन वन। ठीक है, यहाँ पे ये इजी इतना मैंने ख़त्म कर दिया, मतलब मैंने इन्हें नॉर्मली बाइनरी में कन्वर्ट कर दिया है। अभी अगर मैं इसका फंक्शन लिखना चाहूँ, इसमें हमारा जो मिन टर्म होती है, अब हम इसमें मिन टर्म्स लिखेंगे। SOP में हमारे मिन टर्म्स आती है और POS में हमारे मैक्स टर्म आती है। तो मैं इसके लिए मिन टर्म्स लिखूंगी। मिन टर्म्स का मतलब ये होता है इसमें जो भी नंबर दिख रहा है, जैसे ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ज़ीरो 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 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ज़ीरो को। तो हम मिन टर्म को एम ज़ीरो लिखेंगे। मैंने यहाँ पे स्मॉल एम को यूज़ किया है। मिन टर्म को रिप्रेजेंट करने के लिए हम स्मॉल एम यूज़ करेंगे और मैक्स टर्म को हम रिप्रेजेंट करने के लिए कैपिटल एम का यूज़ करेंगे। ठीक है, मैं अभी आगे और भी एग्जाम्पल्स करूँगी जिसके थ्रू आपको क्लियर हो जाएगा कि कैसे कैसे करना है। प्लस अगर मैं इसे लिखूँ ज़ीरो वन ज़ीरो तो ज़ीरो वन ज़ीरो हमारा क्या होता है, टू होता है, तो मैं इसे एम टू लिख सकती हूँ। प्लस अगर मैं इसे लिखूँ ज़ीरो वन वन तो ज़ीरो वन वन मेरा एम थ्री होता है। थ्री एम थ्री मैंने यहाँ पे इसलिए एम मिन टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है, थ्री मेरा इस बाइनरी नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और वन ज़ीरो वन मेरा फाइव होता है तो इसे एम फाइव लिखेंगे, और वन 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 सेवन होता है तो इसे एम सेवन लिखेंगे। ठीक है, मैंने यहाँ पे पांच मिन टर्म्स लिख दिए हैं। अब मैं इसे फंक्शंस के रूप में अगर मैं इसे प्रॉपर मिन टर्म्स को डिफाइन करूँ तो यहाँ पे एक सिंबल बनता है सिग्मा का। ये सिंबल रिप्रेजेंट करता है कि हम मिन टर्म्स को लिख रहे हैं। ठीक है, सिंपल एम को हटा के इसे zero comma two comma three comma five comma seven, तो ये जो थी मेरी ये मिन टर्म्स थी जो मैंने अभी यहाँ पे लिखी मिन टर्म्स। ठीक है, और अब मुझे चाहिए कि ये तो सब अभी तक जो चल रहा था वो SOP का है, अब मैं चाहती हूँ इसे POS में कन्वर्ट करूँ, POS यानी कि मैक्स टर्म में कन्वर्ट करूँ। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले SOP को ही सॉल्व करना है, जैसे मैंने यहाँ पे किया, एक SOP फॉर्म को लिया और उसे इस तरह से मैंने इसे एक्सपेंड किया, यानी कि पहले बाइनरी में कन्वर्ट किया, कौन सा बाइनरी डिजिट किस नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने वो नंबर लिखा, फिर मैंने उसे फंक्शन के रूप में कन्वर्ट कर दिया। अब मैं यहाँ पे मैक्स टर्म लिखूंगी और मेरे मैक्स टर्म का सिंबल जो है वो ऐसा होता है, और मैक्स टर्म का मतलब ये है कि जो मिन टर्म्स में नहीं है, जो नंबर मेरे यहाँ नहीं है, अगर मैं आ, ये मेरे थ्री डिजिट्स यहाँ पे मेरे थ्री वेरिएबल्स हैं ए बी सी, और अगर मैं इसे थ्री वेरिएबल्स को लेके एक Truth Table बनाने की कोशिश करूँ, जैसे कि मैंने यहाँ पे बनाई zero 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 one zero one zero zero one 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 zero zero one zero one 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 zero और वन वन वन, तो ये जो है पूरी एट टर्म्स है मेरी, ये मेरे एट कॉम्बिनेशन बन के आ रहे हैं। ठीक है, पूरे कितने two to the power three है। हम इसे इस तरह भी निकाल सकते हैं कि अगर इसमें थ्री वेरिएबल्स हैं तो हम two raise to the power n formula use करेंगे, जो कि होगा two raise to the power three. N का मतलब यहाँ पे कितने हमारे वेरिएबल्स यूज़ किए गए हैं, जो कि हमारा आंसर आएगा एट, यानी कि हमारे एट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस होंगे। एट पॉसिबल कॉम्बिनेशन का मतलब ये नहीं है कि यहाँ पे एट नंबर भी होना चाहिए, हम यहाँ जीरो से स्टार्ट कर रहे हैं तो जीरो से सेवन तक एट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं। ठीक है, तो यहाँ पे अगर ये मिन टर्म है तो हम मैक्स टर्म में कैसे लिखेंगे, ज़ीरो से सेवन तक ही हमें देखना है, इनके बीच में जो भी नंबर मिसिंग है वो हम यहाँ पे मेंशन कर देंगे फॉर द मैक्स टर्म और POS एक्सप्रेशन को कन्वर्ट करने के लिए। तो यहाँ पे अगर यहाँ पे ज़ीरो है तो वन मिसिंग है तो मैं यहाँ वन लिख सकती हूँ, टू है, थ्री है, फोर मिसिंग है तो फोर लिख सकती हूँ, और यहाँ फाइव है, सिक्स मिसिंग है तो सिक्स लिख सकती हूँ। ये है मेरे मैक्स टर्म। ठीक है, अब ये मेरे मैक्स टर्म है, बट अभी ये मेरे मैक्स टर्म तो निकल गए हैं पर मेरा POS एक्सप्रेशन नहीं आया है, वो कैसे लिखा जाएगा? तो मैं यहाँ पे POS एक्सप्रेशन लिख देती हूँ, जो होगा कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर ये वन है तो आप वन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? अगर आपने ज़ीरो को ज़ीरो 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 से रिप्रेजेंट किया तो आप वन को कैसे रिप्रेजेंट करोगे? ज़ीरो ज़ीरो वन से, ठीक है। या तो मैं इसे ज़ीरो ज़ीरो वन लिख लूँ और मैं फोर को रिप्रेजेंट कर सकती हूँ वन ज़ीरो ज़ीरो से, सिक्स को रिप्रेजेंट कर सकती हूँ वन वन ज़ीरो से, ठीक है। मैंने यहाँ पे तीनों इस तरह से लिख दिया है, ये मेरा बैक एंड में है। अभी मैं ज़ीरो ज़ीरो वन को मैं अगर मैं मैक्स टर्म में कन्वर्ट कर रही हूँ, और हमें पता है कि POS जो होता है, POS में हमारे क्या होता है कि जो टर्म यहाँ प्रोडक्ट में दिख रही है उसे हम एडिशन में लिखेंगे, यानी कि प्लस के फॉर्म में, सम के फॉर्म में। और साथ में क्या करेंगे कि जिस जो ज़ीरो है उस पर हम बार नहीं लगाएंगे और जो आ, क्या कहते हैं जो वन है उस पर हम बार लगाएंगे, ठीक है। तो यहाँ यहाँ पे मैं अगर इसे लिखना चाहूँ ज़ीरो ज़ीरो वन को, तो मैं लिखूँगी A plus B plus C bar. एक और बार एक्सप्लेन करती हूँ कि SOP टर्म में तो तीनों यहाँ पे जो वेरिएबल्स होते हैं वो प्रोडक्ट में होते हैं, POS में यहाँ पे प्लस में होते हैं, और यहाँ पे उल्टा ये होता है कि यहाँ पे ज़ीरो को बार से रिप्रेजेंट करते हैं, यहाँ पे ज़ीरो को विदाउट बार रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर मैं इस सेकंड वाले टर्म को लिखना चाहूँ वन ज़ीरो ज़ीरो को, तो A bar plus B plus C, third को रिप्रेजेंट करूँगी तो A bar plus B bar plus C. ये है मेरा POS एक्सप्रेशन जो कि कन्वर्ट अब हो गया है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, इसमें लिखा हुआ है कि obtain the canonical sum of product of the function. तो यहाँ पे sum of product तो हमें पता है कि क्या होता है कि पहले वेरिएबल्स का हम प्रोडक्ट करेंगे, उसके बाद उन डिफरेंट डिफरेंट टर्म्स को हम सम कर देंगे तो वो sum of product हो जाएगा। बट यहाँ पे कैनोनिकल sum of product लिखा है, तो वैसे मैंने ये अपनी लास्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया हुआ है अच्छे से, बट uh, मैं यहाँ पे भी थोड़ा सा ग्लिम्स उसका दे देती हूँ कि कैनोनिकल sum of product क्या होता है। यहाँ पे अगर मैं देखूँ वाई ए कॉमा बी, यानी यहाँ पे मैंने दो डिफरेंट वेरिएबल्स यूज़ किए हैं, या कह सकते हैं दो डिफरेंट लिटरल्स यूज़ किए हैं, बट मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है ए प्लस बी। तो इस तो कैनोनिकल sum of product का मतलब ये है कि अगर मैंने जो भी दो वेरिएबल्स यूज़ किए हैं वो मेरे दोनों टर्म में प्रेजेंट होने चाहिए, यानी कि ये ए बी होना चाहिए था, ये भी ए बी होना चाहिए था। बार ऐसा भी हो सकता है कि ए बार बी हो, ए बी बार हो, वो चलेगा, लेकिन यहाँ पे मेरे पहले वाले इस टर्म में भी मेरा ए बी प्रेजेंट होना चाहिए और दूसरे वाले इस टर्म में भी मेरा ए बी दोनों प्रेजेंट होना चाहिए, ठीक है। तो मैं इसे सॉल्व कर देती हूँ, देखते हैं कैसे सॉल्व करना है। मैं इसे लिख लेती हूँ y is equal to A plus B, तो क्योंकि मेरा ये ए प्लस बी अलग अलग है, क्या मैं इसे वन से मल्टीप्लाई कर सकती हूँ दोनों को ही, यानी कि मैंने प्रोडक्ट कर दिया ए का वन से और बी का वन से, और क्योंकि ये वन है मैं इसे b plus B bar लिख सकती हूँ, क्योंकि हमें पता है कि b plus B bar one होगा। सेम बी, और मैं यहाँ इसे ए प्लस ए बार लिख देती हूँ, जो कि मुझे पता है कि A plus A bar one होता है। अब मैं इसे मल्टीप्लाई कर लेती हूँ तो ये हो जाएगा A B plus A B bar plus A B और ए बार बी। और अगर मैं इसे लास्ट में सॉल्व करूँ तो ये ए बी और ए बी कॉमन है, यानी कि सेम है। और हमें एक रूल पता है कि A plus A equal to क्या होता है, ए, यानी कि जो भी कोई टर्म है अगर दोबारा रिपीट होगी तो हम उसे एक बार लिख देंगे ए। ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ दो ही बार हो, अगर वो तीन बार या चार बार भी रिपीट हो रही है तो भी हम उसे सिंगल टर्म ही कंसिडर करेंगे। तो मैंने यहाँ पे इसे ए बी लिख दिया plus A B bar plus A bar B. ये था मेरा कैनोनिकल sum of product. अब मैं अगर ठीक से देखूँ तो मेरा यहाँ भी ए बी प्रेजेंट है, यहाँ भी ए बी प्रेजेंट है और यहाँ भी ए बी प्रेजेंट है, यानी कि मेरी ऐसी कोई सिंगल टर्म नहीं है जहाँ पे मेरा कुछ भी एक सिंगल वेरिएबल यूज़ हो रहा हो। हम्म? तीसरे क्वेश्चन में मैंने लिखा हुआ है फाइंड फ्रॉम Truth Table, और इसे लिख सकते हैं हम एक्सप्रेस फ्रॉम Truth Table. यानी यहाँ पे मैंने एक Truth Table ली हुई है, ये क्वेश्चन है कि यहाँ पे एक Truth Table दी हुई है आपको पहले से। यहाँ पे एट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं, तीन वेरिएबल लिए हुए हैं, एक पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनाए हैं। बट इसके आगे जो फंक्शन है वहाँ पे हमने, वहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से उन्होंने खुद से यहाँ पे कहीं वन और कहीं ज़ीरो दिया हुआ है। तो हमें यहाँ पे चार चीज़ें फाइंड करनी है। पहला हमें इसे SOP form, POS form और मिन टर्म और Maxterm, हमें चारों चीज़ें फाइंड करनी है। तो देखते हैं कि कैसे फाइंड करेंगे। तो बहुत ही ईजी है, यहाँ पे मैं लिख देती हूँ इसको y is equal to, इसे y को मैं एज अ फंक्शन रिप्रेजेंट कर लेती हूँ। Y is equal to, अगर मैं मिन टर्म की बात करूँ, पहले मैं मिन टर्म को यहाँ पे लिख रही हूँ, तो मिन टर्म में हमें पता है कि जहाँ भी वन है वो हमारा मिन टर्म होगा, और मिन टर्म को हम एज अ प्रोडक्ट ही रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं मिन टर्म पहले बता रही हूँ, उसके बाद मैं SOP फॉर्म लिखना बताऊंगी, क्योंकि इट विल बी ईजी और we can, हम दोनों कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि SOP पहले नहीं लिख सकते, वैसे भी कर सकते हैं। मैं अभी दोनों बताऊंगी। पहले मैं मिन टर्म बता देती हूँ कैसे लिखना है। तो जहाँ भी वन है वो मेरी मिन टर्म है, उसके आगे जो भी हमारे नंबर्स हैं ज़ीरो ज़ीरो वन, तो ज़ीरो ज़ीरो वन क्या होता है, वन होता है, तो मैं इसे लिखूँगी एम वन, ठीक है। अगला क्या है मेरा, इसे लिखूँगी एम टू, और यहाँ पे भी वन है, इसे लिखेंगे एम थ्री, और मेरे पास और कोई वन है, यहाँ भी वन है, इसे लिख सकते हैं हम एम फाइव। हम्म, बट इसे मैं अगर प्रॉपर मिन टर्म यानी फंक्शन के रूप में विद सिंबल रिप्रेजेंट करूँ तो ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे one comma two comma three comma five. ये है हमारा मिन टर्म।
ओके, तो यानी कि मिन टर्म हमने निकाल लिया। कैसे निकालते हैं, हमें जहाँ भी वन मिला हमने उसे स्मॉल एम के थ्रू रिप्रेजेंट किया और उसके बाद एक फंक्शन लिख दिया विद द सिग्मा, यानी कि फॉर्मूले के साथ वन कॉमा टू थ्री फाइव हमने यहाँ पे रखे और ये हमारा मिन टर्म निकल गया। इसी तरह से अब मैं अगर मैक्स टर्म निकालना चाहूँ, मैक्स टर्म पे आ जाते हैं, तो मैक्स टर्म इसका उल्टा होता है, यानी कि जहाँ पे भी ज़ीरो है उसे हम मैक्स टर्म बोलेंगे। तो मैक्स टर्म के लिए हम कैपिटल एम का यूज़ करते हैं। तो मैं पहला देखूँ तो मेरा यहाँ पे है एम ज़ीरो, अगला है मेरा ये M four, M six, M four, five okay six और एम सेवन। और मैंने बताया था कि मैक्स टर्म को कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर इसे फंक्शन के रूप में लिखेंगे तो इसका सिंबल ऐसा होता है और zero comma four comma six comma seven इन्हीं को मैंने यहाँ पे लिख दिया। ये है हमारे मैक्स टर्म। ओके, और इसके बाद मिन टर्म और मैक्स टर्म तो हमारे हो गए, बचा है SOP और POS. तो सिंपल तरीका ये है कि SOP लिखने का, SOP जो होता है वो हमारा पता है कि sum of product होता है, यानी कि हमें वेरिएबल्स का यहाँ पे प्रोडक्ट करना है। तो अगर मैं यहाँ भी हाई है, अगर मैं SOP निकालना चाह रही हूँ तो मैं देखूँगी जहाँ भी हाई है मेरा, तो हाई मेरा वन यहाँ पर है, तो ज़ीरो ज़ीरो वन यानी ए बार ज़ीरो को SOP में बार से रिप्रेजेंट करेंगे और वन को विदाउट बार, यानी कि A bar B bar C. तो मैं लिख सकती हूँ A bar B bar C plus A bar B C bar. ये मैंने कैसे लिखा, अगले वन से A bar B C bar, इसके अगले वन से लिखेंगे A bar B C, A bar B C, और इसके अगले वन से लिखेंगे A B bar C bar, sorry A B bar C, A B bar C. ठीक है, लास्ट है हमारा POS, SOP भी हो गया, POS बचा है। POS के लिए जहाँ भी ज़ीरो है वहाँ वाले हम वेरिएबल्स को लिखेंगे, लेकिन यहाँ पे हमें पता है कि ज़ीरो को हमें कैसे लिखना होता है, विदाउट बार, वो भी प्लस के फॉर्म में। तो यहाँ पे हम इसे लिखेंगे ज़ीरो है तो A plus B plus C, ठीक है, और अगले ब्रैकेट में अगला ज़ीरो कहाँ है, यहाँ, तो हम इसे लिखेंगे A bar plus B plus C. Zero को विदाउट बार रिप्रेजेंट करना है, वन को बार से रिप्रेजेंट करना है, यानी कि A bar plus B plus C. अगला ज़ीरो कहाँ है हमारा, यहाँ, A bar plus B bar plus C, A bar plus B bar plus C. Last है हमारा A bar plus B bar plus C bar, A bar plus B bar plus C bar.
एक आखिरी बढ़िया सा क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं। इसके बाद मुझे लगता है कि POS और SOP के डाउट सारे क्लियर हो जाएंगे। अब यहाँ पे एक और है, यहाँ पे ये कह रहा है कि कन्वर्ट POS एक्सप्रेशन, यानी ऑलरेडी एक POS एक्सप्रेशन दिया हुआ है, इसे Truth Table में कन्वर्ट करना है। यानी लास्ट हमने क्या किया था, एक Truth Table दी हुई थी, उसे हमने POS में कन्वर्ट किया था और SOP में कन्वर्ट किया था। यहाँ पे हमें एक POS एक्सप्रेशन दिया हुआ है जिसे हमें Truth Table में कन्वर्ट करना है। तो ये कैसे करते हैं देख लेते हैं। तो क्योंकि हमें पता है कि POS में अगर हमारे पास किसी वेरिएबल के ऊपर बार नहीं है तो उसे हम ज़ीरो से रिप्रेजेंट करेंगे, यानी कि अगर यहाँ बार नहीं है तो उसे ज़ीरो से रिप्रेजेंट करेंगे। अगर बार होता तो मैं उसे वन लिखती। तो मैं इसे लिख सकती हूँ ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, क्योंकि बार नहीं है, ठीक है। और सेम मैं अगर इसको लिखना चाहूँ तो मैं इसे लिख सकती हूँ ज़ीरो वन ज़ीरो, ये बार है तो मैंने इसे वन लिखा है, इसे लिखेंगे ज़ीरो वन वन, ठीक है। ये ए बार है, बार को वन से रिप्रेजेंट करते हैं, ज़ीरो वन, और इसे लिख सकते हैं वन वन ज़ीरो। ये पाँच एक दो तीन चार पाँच टर्म्स मैंने यहाँ पे लिख लिए हैं। अब मैं एक Truth Table बना लेती हूँ एट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस के साथ। तो मैंने यहाँ पे एक Truth Table बना ली है जिसमें एट पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हैं। मैंने एट पॉसिबल कॉम्बिनेशन ही क्यों लिए हैं, क्योंकि मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि तीन वेरिएबल हैं ए बी सी, और हमें वो फॉर्मूला याद है कि तीन वेरिएबल होंगे तो कैसे करना है, टू की पावर एन वाला फॉर्मूला, जो कि एन हमारा नंबर ऑफ वेरिएबल है, यानी टू की पावर थ्री, टू की पावर थ्री क्या होता है एट, ठीक है। तो इस वाले फॉर्मूले के हिसाब से हमारे एट पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनेंगे। अगर यहाँ पे दो ही वेरिएबल यूज़ किए जाते हैं ए बी, तब हम क्या करते हैं टू की पावर टू रखते हैं और हम फोर पॉसिबल कॉम्बिनेशन बनाते हैं यहाँ पे। अभी मैंने यहाँ पे एट पॉसिबल कॉम्बिनेशन बना लिए हैं। अब मैं यहाँ पे देखूंगी कि जहाँ भी मेरा ये टर्म मैच कर रही है, मैं यहाँ पे मैंने इन्हें अपने बाइनरी में कन्वर्ट कर लिया है नंबरिंग में। अब मैं जो भी मेरे ये टर्म यहाँ पे मैच करेगी मैं वहाँ पे ज़ीरो लिख दूंगी, क्योंकि ये क्या है, एक मैक्स टर्म है, ये POS है, SOP नहीं है, POS फॉर्म है। तो ज़ीरो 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 यहाँ पर है तो मैं यहाँ पे ज़ीरो मेंशन कर दूंगी, ज़ीरो वन ज़ीरो मैं यहाँ ज़ीरो मेंशन कर दूंगी, ज़ीरो वन वन यहाँ भी ज़ीरो मेंशन करूँगी, वन ज़ीरो वन यहाँ पर और वन वन ज़ीरो यहाँ पर, और रेस्ट जितने भी मेरे बचे हुए हैं उन्हें मैं हाईलाइट हाई से रिप्रेजेंट करूँगी, यानी वन से। तो ये मेरी Truth Table रेडी हो गई। सिंपल हमें इतने से Truth Table रेडी करनी है। यहाँ पे आप चाहो तो एक्सप्लेन कर सकते हो कि आपने कौन से किस यानी कि कौन सा वन कौन सा ज़ीरो या कौन सा वन किस टर्म को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ये वाला ये वाला ज़ीरो हमारा A plus B plus C को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये वन तो हमारा है ही नहीं यहाँ पे। A plus B bar plus C को रिप्रेजेंट कर रहा है। ये वाला zero A plus B bar plus C bar को, ये वाला zero A bar plus B plus C bar को, और ये लास्ट हमारा A bar plus B bar plus C को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस Truth Table को हम ऐसे बना सकते हैं।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को लाइक करो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि वो भी ये सीख पाएँ और वो भी एग्ज़ाम्स क्लियर कर पाएँ। और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बाय।